दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया की मुश्किलें उस समय बढ़ गई जब 27 फरवरी को सीबीआई ने राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया था और कोर्ट ने सिसोदिया को पाँच दिन की सीबीआई हिरासत में भेज दिया। हालाँकि मनीष सिसोदिया ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया, लेकिन मनीष की गिरफ्तारी ने विपक्षी दलों को एकजुट करना शुरू कर दिया। ज्यादातर विपक्षी दलों ने मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी पर आपत्ति जाहिर की है। ऐसे में मनीष सिसोदिया आम आदमी पार्टी के उस बाजीगर जैसे साबित हो सकते हैं जो हार कर भी जीत जाएगा। अब तक सरकारी एजेंसियों की दुरुपयोग का आरोप सिर्फ कांग्रेस ही तेजी से उठा रही थी। ऐसे में मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी के कारण कई विपक्षी दलों को बीजेपी को घेरने का मौका मिल गया। कांग्रेस के सांसद जयराम रमेश ने कहा कि कांग्रेस का हमेशा से मानना रहा है कि ईडी, सीबीआई और आयकर विभाग जैसे संस्थान मोदी सरकार के तहत राजनीतिक प्रतिशोध और उत्पीड़न के साधन बन गए हैं। इन संस्थानों ने सभी प्रोफेशनलिज्म खो दी है। विपक्षी नेताओं को उनकी प्रतिष्ठा को नष्ट करने के लिए टारगेट किया जा रहा है। केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन ने भी बीजेपी को घेरा और कहा कि सीबीआई द्वारा मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी इस बात का एक और उदाहरण है कि कैसे भाजपा विपक्ष को डराने के लिए केंद्र सरकार की एजेंसियों का दुरुपयोग करती है। ये सत्ता का घोर दुरुपयोग और लोकतंत्र पर हमला है। इस तरह का दमन हमारे राष्ट्र की नींव को कमजोर करता है और इसका विरोध किया जाना चाहिए। शिवसेना के ठाकरे गुट के वरिष्ठ नेता संजय राउत ने ट्वीट कर कहा कि जिस तरह से बीजेपी विपक्षी नेताओं को गिरफ्तार कर रही है, मुझे डर है कि भविष्य में बीजेपी नेताओं का क्या होगा जब वो सत्ता से बाहर होंगे। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने भी ट्वीट कर बीजेपी को घेरा। दिल्ली में शिक्षा के क्षेत्र में क्रांतिकारी बदलाव लाने वाले मनीष सिसोदिया जी को गिरफ्तार करके बीजेपी ने साबित कर दिया कि बीजेपी शिक्षा ही नहीं बल्कि दिल्ली के बच्चों के भविष्य के खिलाफ भी है। दिल्ली की जनता इसका जवाब अगले लोकसभा चुनाव में बीजेपी को सातों सीटें हराकर देगी। तृणमूल के डेरेक ओब्रायन ने ट्वीट कर कहा कि अगर मनीष सिसोदिया ने खुद को बीजेपी ब्रांड की वॉशिंग मशीन बना लिया होता तो वे कभी गिरफ्तार नहीं होते। Bravo Manish, Shiv Sena, SAD, JDU, TDP और अन्य सहयोगी दलों ने बीजेपी को छोड़ दिया है। केवल सीबीआई, ईडी, आईटी ही सच्चे सहयोगी बने हुए हैं। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव के लिए बीजेपी को कड़ी टक्कर मिलने वाली है, ये तो साफ है। लेकिन क्या विपक्षी दलों का चेहरा आम आदमी पार्टी होगी या कांग्रेस, देखना अभी बाकी है।
For watching the video. If you like it, please press the like button, share your views in the comment section, and please subscribe to India News TV for more such updates.